आपको किसी को legal notice भेजना है या मुझे किसी को legal notice भेजना है, किस तरह से भेजा जाएगा और किन बातों का विशेष तौर पर रखना है ध्यान, इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको मिलेगी जानकारी। नमस्कार, आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ की है। अगर आपको जानकारी अंत तक ज़रूर देखिए, पसंद आती है लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं, अगर किसी को legal notice भेजना है, कानूनी सूचना भेजनी है, उसके लिए आपको किन बातों का रखना है ध्यान, कितना लगेगा समय और क्या है इसकी स्टेप्स। सबसे पहली बात यह है, legal notice क्या होता है वो मैंने आपको बताया। Legal notice का मतलब होता है कानूनी सूचना। जब कानूनी तौर पर कोई व्यक्ति गलत करे, आपको उसे इंटीमेट करना, उसे जानकारी पहुंचानी है, तो डायरेक्टली कोर्ट में जाकर के शिकायत दर्ज करना, उससे बेहतर यह है कि आप पहले एक legal notice भेजें। कई जगह पर यह मैंडेटरी होता है, ज़रूरी होता है। आपको लिटिगेशन कोर्ट में फाइल करने से पहले सामने वाले व्यक्ति को इसकी सूचना देनी पड़ेगी, जो कि आप वकील के माध्यम से दे सकते हैं। Legal notice बेहतर होगा कि आप अपने वकील के माध्यम से भेजें, आप अपने लॉयर एडवोकेट के माध्यम से भेजें। अदरवाइज आपको क्या लिखना है से ज़्यादा मैं हमेशा कहता हूँ क्या नहीं लिखना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वकील आपको एडवाइस करेगा किस तरीके से उसकी ड्राफ्टिंग होगी। ड्राफ्टिंग मतलब पूरा उसको कैसे बनाया जाता है, उसे कैसे तैयार किया जाता है, तो उसका जो फॉर्मेटिंग है वो सारी चीज़ें। दूसरी महत्वपूर्ण बात होती है समय की, इसमें समय कितना दिया जाता है। ज़्यादातर जो मामले हैं उसमें समय लगभग दो हफ्तों का या पंद्रह दिन का दिया जाना प्रावधानित है। जी हाँ, लेकिन आप तीस दिन का भी समय दे सकते हैं और मैक्सिमम साठ दिनों का भी समय दे सकते हैं। अगर आपने किसी व्यक्ति को legal notice भेजा, उसके बाद भी अगर वो जवाब नहीं दे रहा तो फिर आप क्या करेंगे? आपके पास में ऑप्शन है कि अब आप कोर्ट जाएं या जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है जहां पर शिकायत दर्ज करानी थी उस अथॉरिटी के पास में जाएं और शिकायत दर्ज कराएं। अमूमन ये सिविल मामलों में, क्रिमिनल मामलों में, दोनों ही मामलों में देखा जाता है कि legal notice भेजना उचित रहता है। अब एक और जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं कि क्या legal notice आप ईमेल के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से भेजें या registered post, Indian post AD के माध्यम से भेजें। ज़्यादा बेहतर होता है कि आप रजिस्टर्ड एडी के माध्यम से भेजें। क्यों? क्योंकि अभी तक तो ऐसा ही चला आ रहा है, लेकिन काफ़ी सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट है, हाई कोर्ट्स के जजमेंट है, जहां पर आपने अगर मेल के थ्रू सर्व किया और वो एक्टिव मेल है तो वो भी आपका कंसीडर किया जाता है, इंटीमेशन आपका कंसीडर legal notice का किया जाता है। आप व्हाट्सएप के माध्यम से ही भेज सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतर होगा कि आप रजिस्टर्ड एडी के माध्यम से, यानी जो डाकघर होते हैं, इंडियन पोस्ट होता है, आप उनके माध्यम से legal notice भेजें तो ये बेहतर होता है। समय आपको पंद्रह दिन का देना है। सिविल क्रिमिनल दोनों मामलों में आप भेज सकते हैं। उसकी रिसीविंग एक्नॉलेजमेंट तारीख का ज़रूर ध्यान रखें। आपको पैसे रिकवर करने हैं तो भेजिए, बच्चों का पारिवारिक कुछ मामला है तो आप legal notice भेजिए, और legal notice भेजने के साथ ही कई सारे मामले आपके सॉल्व हो जाते हैं। इस वजह से legal notice काफ़ी ज़रूरी होता है। Legal notice भेजने के काफ़ी सारे स्टेप्स हैं। सबसे पहले आप अपने वकील से मिलें। वकील से मिलने के बाद वो उसकी ड्राफ्टिंग करेगा। जब आप उसे पूरा कंटेंट बताएंगे, पूरे अपने केस का ब्यौरा देंगे, उसके हिसाब से वो ड्राफ्ट तैयार करेगा।
ड्राफ्ट करने के बाद वापस से आप रीचेक करेंगे। जब सारे मॉडिफिकेशंस करेक्शंस हो जाएंगे, फाइनल हो जाएगा, तो फिर वो अपोजिट पार्टी को भेजा जाता है। Legal notice पूरी पिटीशन नहीं होती है। इन शॉर्ट जो कंक्लूजन है, जो आप कहना चाहते हैं, कम शब्दों में उचित बात आप कैसे दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाएंगे, ऑपोजिट पार्टी तक पहुंचाएंगे, इस बात का आपको रखना पड़ता है ध्यान। जी हाँ, रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजें, ये मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ। कई लोग व्हाट्सएप या मेल के माध्यम से, हालांकि वो ठीक है, लेकिन उसके बावजूद आप रजिस्टर्ड एडी के माध्यम से legal notice भेजें, कानूनी सूचना भेजें। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। Legal notice अगर भेजने से संबंधित कोई आपके प्रश्न है, कुछ आप जानना चाहते हैं, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें, मैं आपको जानकारी देने का प्रयास करूंगा। साथ ही अगर डायरेक्टली मुझे करना चाहते हैं बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके भी आपकी और मेरी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।